हाई फ्रेंटS welcome back to my channel हुए मैं मैं निमी प्रिया और आज मैं आपसे बात करने वरेगा के बार में आपको फेस के ऊपर शिखिशी की सौप पार्ट होता है उसके ऊपर आपको वैक्सिंग कौन सा पर्ना चाहिए वैक्सिंग करने की बैनेफिट्स क्या होता है अगर दलतेर के इझे से वैक्सिंग कर हो तो उसका क्या हानी हो सकता है है ये सब पात करने वाली ही हो और उसमें- रिका वैग्स जósदै कि लाइप saying ब्रैक्स वाल मता है लहोदे ही दो फेशे क्या होता है यह तो जो एक हम हमेरादे फेस के वबर और अंडरलम जैसे की सब पार्ट के वपर आपको कौन सी वैक्स उसका उसमें आपको इस तरह की वैक्स उसका जाहिए चिसमें आप अलविरा हो, हनी हो जो सेंसिटीव पार्ट में आपको ज़्दा बेनेफिट से अब खुद कर रहा है व कि आपको हैर गुर्ट निकालनी चाहिए वह आपको पता होना चाहिए अगर कलसे क employee किसी निकाल ढह wollte deúc कभी-कभी skin peel भी होती है जिस तरह से मैं आपको सजेस्ट करूंगी आपको face के उपर खुद से wax नहीं करना चाहिए एक टॉप-salon से करो या फिर salon at home जैसे के urban companies मैं और पहसरी जो भी companies है उसमें चाहसतर एक्सपरियंस लड़किया लेती है उससे उनसे wax करा ना अच्छा हो रहता है मुझे पता है कि मैं भी उनमे से छॉप कर रही हूं लाग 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 ल जालतर वह आम वैक जैसे की honey wax, aloe vera wax इससे यह जो छोटे hair वह नहीं निकलते है कि यह जो liposolubal wax होता है वह एक hard wax में आता है इसलिए वह सौपर्क में जालतर ब्यूटिशिंस चाहलतर salons मना करेंगे चिन को इसके बारे में अच्छे से knowledge है वह पेस के पर यांडरॉंस के अच्छे सब्सक्राइब करने के लिए बना करेंगे honey wax जैसे ही wax को करने के लिए आपको suggest करेंगे honey wax यह ऐसा wax होता है जो sugar-based wax होता है जो sugar से बनाया हुआ wax होता है और यह जो liposolubal wax होता है उसको इस तरह से बनाया गया रहता है कि आपकी in growth आपकी जो hair के जो चुट्चरे पी बाल है उनको भी निकालने के लिए वह help करता है कि skin कैसा texture है तो आपको पहले पैष्ट एकाना चीज़ सलवर में जाएंगेंगे तो उन लोग खुद ही आपका टेस्ट करकी निए इनगा तेस्नous में patch test करकर देखेंगे और आप फेस के ओपर अगर वैक्स करेंगे तो इतना ज़्याद आपको पता नहीं चलेगा तो आपको पैश्टेस्ट कर रहे हो उसके बाद आपको 10 मिंट्स करना चाहिए कि आपको उसी ताम पे रियक्शन पता चलेगा किसी को वैक्स करने के बाल थोड़ा से इचीग होना स्टाट अभी हम फर्स्टाइम कर रहे हो या अब कुka इचिंग हो रहाया है तो पता है कि हमेशा इचिंग होता है जब आप कांब कर रहा है या होता है हर टाइम बाद चल रहा है लेकिन अगर वो इचिंग एक हद से बहुत जादा हो गई तो फिर आपको थोड़ा सा उसके पर ध्यान दर जाएंगे सबसे पहले आपको अलेविरा जेल वो खुद ही लगाएंगे अगर नहीं लगाने तो अलेविरा जेल लगाओ उसको सेट होने को कुछ भी मत करो इचिंग हो रही है तो उसके उपर बिल्कुल भी हात मत जादा तर लगाओ उसके उपर कोई क्रीम यूज मत करो अब कुसी अलेविरा जेल लगाना है और उसको छोड़ देना है उससे भी नहीं हो रहा है आपको रात के टाइम सोते टाइम अगर अगर हमाना ग्रोध की साइट है और हम अपोजित साइट से नहीं करते हैं तो आपको डॉक्तरी की जरूरत है आपको डॉक्तरी के पाल जाके देखना चाहिए और यह सब कम होता है अगर हमारा ग्रोध की साइट है और हम अपोजित साइट से नहीं करते हुए कुछ अलग साइट से कर रहे हैं नीचे की साइट से कर रहे हैं उपड की साइट से जग हमारा करने का तरीका गलत होता है उस टाइम पर ऐसी होता है अगर एक की जगे पर 2-3 बार आप वैक्स करो तब ही भी यह सब छीज़े होती है स्कीन बार्न होना जलतर इसमें ही होता है किसी को एक भी बाल नहीं देखा जाता है कि यह यह देखो यह पर एक बाल है यहांपे एक बार है अब देखो एक बार हुआ है ना वाक्स उसके बाद वह नहीं निकल रहा है मतलब वह उसमें उस टाइम पी नहीं निकलेगा उसको रहने तो 10-15 मिन अगर चाहिए तो करो बैट मैं तो बोलूं कि उसके उपर नहीं करना चाहिए पैसे ही छोड़ देना च जब दब face waxing निकल जाती है, आपकी growth होट जाता है, तो एक time पर हो रहा है, इसके बास second time दुसरे side करो, उसके बाद फिर जो भी आपको parts करना है वो करो, वो होने के बाद तो उसके time होगा वापे set होने के लिए, उसके बाद पर उसको पानी लगा कि जो भी आपका process है वो करो उसके बास waxing लगा, बस, दो बार से ज़्यादा तो नहीं करना चाहिए, no means no, उसके बाद अगर उसका कुछ reaction होगा है, तो आपको talk के बाद जाना है, पर प्रेक्शन में, waxing होने के बाद आपको क्या करना चाहिए, अब कोई भी wax कर रहे हो, honey wax कर रहे हो, जब सब में process अल आपको पानी से नॉर्मली वाश करेंगे, उसके बाद वो छोड़ देंगे, क्योंकि honey wax इतना ज़्यादा स्कीन को हम नहीं करता है, और आजकर ब्यूटिशन या आप सलॉन्स में जाएंगे, तो उन लोग ज़दर honey wax के लिए मना करता है, क्योंकि उनका costing, तोनों का costing ज़दा डिफरेंस रहता है, इसमें आपको ज्यादा पे करना पड़ता है, इसमें एक टैम में ही waxing निकल जाता है, इसमें में लाइपो-soluble wax, रिका wax, रिचलोन wax और ऐसे बहुत सार राइपो-soluble wax है, वो सब एक टैम भी निकल जाता है, लेकिन honey wax में आपको दो बार ए sensitive है, तो आपको honey wax ही करना चाहिए, जिसमें aloe vera हो, वैसी wax करो या फिर honey wax सिलेक करो, वो आपकी skin के लिए अच्छा रहता है, कुछ इसमें उचल 90%, कुछ प्रोब्रम नहीं होता है, वो आपको लाइपो-soluble wax करने के लिए अभी में इसमें ही आपका अंसर है, रिका wax क्या vaak tanning को हटता है, tanning को reduce करता है, tanning को si fir निकालता है क्ली लगता है, smoothe видィить tanning को हटता है, tanning को reduce होता है, tanning को कम करता है waxing waxing से बहुत सब्सक्राइजरों का यज़िफ कर आणा है कि waxing से growth कम होए है, हाँ, एक तायम के बाद आपकी growth कम होते definitely तो अगर रेजर से निकाल रहे हो तो ग्रोथ उल्टा ज़या हाड आने लगती हैं तो होती है प्ट यह स्कीन भी ब्लैक होना चालो होती है तो उसे अगर अच्छी ग्रोथ बहुत जादा ग्रोथ है और उसको कम करना है उसको soft करना है और प्रक्रों के लिए अच्छा है।ि तो आपको बैक्सिन ही काना चाहिए, तो आपको रिगुलर वैक्स के लिए ज़रुत पड़े, उसे आप की स्कीन लोजने लगते हैं। अब खुद ही सोचोचिक चैना उतना खीचिना होता है उससे आपके हैंस की एकाए लेक्ष के उपर इसका कुछ भें पॉबलम नहीं होता है वही आप ऐस ब्सक्तिक ओपर कर रहे हो तो बहुत जादा हमायरी स्कीन सौब्त होती है इसके उपर reaction भी किसी किसी को जादा हो जाता है तो इसे अच्छा अब ब्लीच करो अगर ज्यादा बाल है फेसके उपर तो ब्लीच करो ब्लीच सिफ बाल थोड़े से कम दिखेंगे आपको और कोई पार्टी से कहाँ पर आपको जाना है तो आपको रूम आगा सिन तो यही है आज का मेरा सब टॉपिक होपसो आपके सारे चाहतर डाउट्स की रहे हैं तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़र कर देना वीडियो को सब्स्क्राइब कर देना नित्या नदर वीडियो में वेट में वेट को शीकिसा बाई